किस तरीके से ब्यूटीफुल हो। अशोभनीय कोई भी नहीं चाहता है। कोई भी व्यक्ति ये नहीं चाहता है कि मेरा जो जीवन है वो अशोभनीय हो, अगली हो, सब यही चाहते हैं कि सुंदर हो। लेकिन इस विषय में, सुंदरता बनाने के विषय में श्रीमद् भागवतम में क्या कहा गया है, इस पे आज थोड़ी सी चर्चा करेंगे। क्योंकि ज्यादातर ये देखा गया है कि हम ये समझते हैं कि हमारा जीवन सुंदर है जब दूसरा व्यक्ति ये कहेगा कि हमारा जीवन सुंदर है, तब हमें लगता है कि हाँ हमारा जीवन सुंदर है। हम अपनी पराकाष्ठा पे खुद को मूल्यांकन नहीं करते हैं कि क्या हमारी, क्या हमारा जीवन सुंदर है। और मूल्यांकन स्वयं करना बहुत ही सरल है। अंदर से यदि आनंद आ रहा है तो कह सकते हैं कि जीवन सुंदर है। लेकिन श्रीमद् भागवतम में आज इसी चीज को लेकर के चर्चा करेंगे। देखिए, एक तो सबसे अच्छी बात यह है कि जीवन को सुंदर बनाने के लिए हमें मौका बहुत बढ़िया मिल गया है। बार बार नहीं पाइए इस जन्म की मौज। देखिए, अभी कृष्ण भगवान का भी जन्म होके चुका, तो कृष्ण भगवान का जन्म कहाँ पे हुआ? उनका जो जन्म है वो जेल में हुआ। इसका अर्थ क्या है कि भगवान को जेल बहुत पसंद है। तभी सॉरी, तो भगवान को जेल जो है वो बहुत पसंद है, नहीं तो क्यों वो जेल में आए? वसुदेव देवकी के लिए जेल में प्रकट हुए। और उसमें एक अच्छी बात यह है कि और हम लोग आजकल कहाँ पे रह रहे हैं? हम लोग भी इस संसार रूपी जेल में ही रह रहे हैं। इसका मतलब क्या है कि भगवान हमारे जीवन में भी आनंद से प्रकट हो सकते हैं और हमारे जीवन को सुंदर बना सकते हैं। तो देखिए, थोड़ा सा बैकग्राउंड देखते हैं कि जब श्रीला व्यासदेव, जो कि स्वयं भगवान के ही अवतरण है, वो अपने बद्रिकाश्रम में बैठ करके सब कुछ लिखने के बाद में, एक वेद को चार वेदों में भाग करने के बाद, पुराण लिखने के बाद, महाभारत लिखने के बाद, जिसमें भगवत गीता भी है, सब कुछ करने के बाद में भी वो प्रभुपाद लिखते हैं ट्रांसलेशन में डेस्पोंडेंट थे, असंतुष्ट थे, तुष्ट नहीं थे, यानी कि अंदर से आनंद की अनुभूति नहीं कर रहे थे ये सब लिखने के बाद। और वो सोच रहे थे कि क्या कमी रह गई है। अरे इस पे एक याद आ गया, एक बार क्या हुआ, दो संत थे, सूरदास जी और तुलसीदास जी। तो जो सूरदास जी थे, वो चले गए अयोध्या छोड़ के वृंदावन। तो सूरदास जी ने, तुलसीदास जी ने उनको लिखा सूरदास जी को, अरे क्या कमी रघुबीर के, जो छाड़ी ऐसी बान? अरे क्या कमी रह गई थी भाई राम जी के पास जो छाड़ी ऐसी बान। तो सूरदास जी ने आंसर दिया, अरे मन बैरागी हो गया सुन बंशी की तान। तो इस तरीके से भक्त जो है वो आपस में परस्पर में लेते रहते हैं। तो इधर जो है बैठे हुए थे और विचार कर रहे थे कि आनंद नहीं आ रहा, क्या बात है। और उस वक्त जैसा हम देखते हैं कि संत महात्माओं का ये महात्म्य है कि कोई सिंसियरली अगर सोच रहा होता है और हमारे को बताने के लिए उस वक्त वहां पे नारद जी का आगमन हुआ। और नारद जी हम जानते हैं, उन्होंने पहले स्वयं ही पूछ लिया, भाई क्या तुम खुश हो? <laughs> बताने की जरूरत नहीं पड़ी उनको कि भाई मेरे को दिक्कत हो रही है। और बल्कि व्यासदेव जी ने उनको ये बोला, नारद जी ने नारद जी को ये बोला कि महाराज हाँ, आप जानते हैं मेरे मन के अंदर की बात, तो इसलिए आप बताइए कि मुझे क्या करना चाहिए। मतलब यह है कि जो गुरु है वो हमसे ज्यादा जानते हैं, हमारे बारे में उनकी जानकारी अधिक होती है। तो नारद जी ने उनको बोला कि भाई देखिए ऐसा है, आपने भगवान का नाम गुणगान जो है स्मरण नहीं किया और आपने उनको सेंटर में नहीं रखा। आपने जरूर महाभारत लिखी, लेकिन उसमें वो एक छोटा सा एक जगह पे एक अध्याय समझिए, इस तरह से अठारह अध्याय, छोटा सा एक अध्याय बस, लेकिन सेंटर में आपने नहीं रखा। और उसके बाद में उन्होंने वो फेमस वर्स कहा जिसमें है, क्या है वो, नयद्वचहति नयद्वचः चित्रपदम हरेर्यशो जगत पवित्रम प्रगृणीत कर्हिचित तत्वायसम तीर्थम मुशन्ति मनसा नयत्र हंसा निर्मन्ति शिक्षया। जो भी कुछ लिखा गया हो या बोला गया हो, यदि उसमें बीच में भगवान नहीं है तो वह जगह कैसी है? कौए के तीर्थ के समान है। उसके बाद में उन्होंने ये बोला कि जो अब ये जो बताने जा रहे हैं नारद जी व्यासदेव जी को, वो कह रहे हैं कि विप्लव जो मैं अब तुम्हें बताने जा रहा हूं वो रिवोल्यूशनरी है, आम बात नहीं है। और क्या कहा उन्होंने कि रिवोल्यूशनरी है, किस तरीके से रिवोल्यूशनरी है? तो ये है आज ये हम देखेंगे कि सच्ची सुंदरता जो है, सुंदरता के कई शब्द हैं, कई मीनिंग है। एक है ब्यूटी, शोभा, इस तरीके से। तो अब ये देखिए नारद जी ने क्या कहा व्यासदेव जी को, एक पांच बारह में। उन्होंने कहा, नैष्क्रम्यम अच्युत भाव वर्जितम न शोभते ज्ञानमलम निरंजनम। कुतः पुनः शश्वद अभद्रम ईश्वरे न चर्पितं कर्म यदप्य अकारणम। नैष्क्रम्यम, उन्होंने क्या बोला? ये श्लोका जो है ये रिवॉल्यूशनरी श्लोका है। इसके पिछले श्लोक में बता चुके नारद जी क्या कि नैष्क्रम्यम निष्काम कर्म यद अपि अच्युत भाव वर्जितम, यदि उसमें निष्काम कर्म में यदि अच्युत भाव का तड़का नहीं लगा हुआ है, उसमें अच्युत भाव वर्जित है अगर, तो न शोभते, वो ब्यूटीफुल नहीं है भाई, अगली है। न शोभते ज्ञान मलम निरंजनम। इसी तरीके से यदि खाली शुष्क ज्ञान है या निराकारवाद तक पहुंच गए तो भी न शोभते। कुतः पुनः, और फिर कहना ही क्या है, कुतः पुनः कहना ही क्या है, कुतः पुनः उसके बाद में कहना ही क्या है, किस चीज का? शश्वद अभद्रम ईश्वरे, शश्वद यानी एटर्नल, हमेशा के लिए, अभद्रम अगली, ईश्वरे न चर्पितम कर्म, तो फिर कहना ही क्या है जो कि कर्म भगवान को अर्पण, सकाम कर्म, फ्रूटिव एक्टिविटीज जो भगवान को अर्पण नहीं की गई हो, अकारणम, उसका तो कहना ही क्या है। तो इसका अर्थ क्या है, इसका पहले ट्रांसलेशन देख लेते हैं। आत्म साक्षात्कार का ज्ञान समस्त भौतिक आसक्ति से रहित होने पर भी शोभा नहीं देता यदि वह अच्युत ईश्वर के भाव से शून्य हो, तो फिर उन सकाम कर्मों से क्या लाभ है यदि वे भगवान की भक्ति के लिए काम न आ सकें और जो स्वभावतः प्रारंभ से ही दुखप्रद तथा क्षणिक होते हैं। तो एक पांच बारह में नारद जी ने रेवोल्यूशनरी स्टेटमेंट दे दिया कि आप अगर सच्ची सुंदरता अपने जीवन में लाना चाहते हैं तो इसके पहले कि ये बताया जाए, उन्होंने ये पहले बता दिया कि क्या क्या अशोभनीय है और शोभनीय क्या है। तो आज की चर्चा का यही विषय है कि क्या क्या अशोभनीय है। इस कसौटी पे मैं अपने जीवन को चेक कर सकता हूं कि क्या मैं अशोभनीय चीजें कर रहा हूं तो मेरा जीवन अशोभनीय है या मेरा जीवन शोभित है यानी ब्यूटीफुल है। तो नारद जी ने क्या इसमें बता दिया कि निष्काम कर्म, ज्ञान, शुष्क ज्ञान, इंद्रिय संतुष्टि के लिए किए गए कार्य, जिनमें कृष्ण नहीं है, वह शोभा नहीं देता है, है वो कूड़े करकट के समान है। ये नारद जी का रिवोल्यूशनरी स्टेटमेंट है। अब स्टेटमेंट तो हमने देख लिया, लेकिन अब देखना यह है कि ऐसा क्यों है। भागवतम में यही आनंद है। देखिए, भागवतम को निचोड़ो तो उसमें से रस निकलता है। वैसे पंचांग में लिखा हुआ है कि इस वर्ष 20 इंचेस की वर्षा होगी, लेकिन पंचांग को निचोड़ो, एक बूंद भी नहीं टपकती उसमें से। लेकिन भागवतम वो रसम आलयम, वो रसिक लोग जो है मुहुर भविका भुवि भावुका, रसिक जो पीते हैं। तो इसमें उन्होंने बता दिया कि महाराज निष्काम कर्म जो है ना शोभते, अगर उसमें भगवान कृष्ण नहीं है तो उनका भाव नहीं है। इसलिए हमारी संस्था में नाम है कृष्ण भावामृत। देखिए नाम भी भागवतम पे ही है। <laughs> निष्काम कर्म, ज्ञान और सकाम कर्म, इन तीनों में यदि अच्युत भाव नहीं है तो न शोभते। नारद जी ने उनको बता दिया। आप सोचिए, थोड़ी सी मुझे डांट पड़ती है ऑफिस में तो इतना बुरा लगता है। व्यासदेव जी ने इतनी लाइफ, इतनी ज्यादा एज तक क्या-क्या नहीं लिख मारा, और नारद जी आके उनको ये बता रहे हैं कि सब फायदा नहीं है, जो भी कुछ लिखा सब तत्वायसम तीर्थम उशंति मनसा, है कौवे के तीर्थ के समान है जहां पे जो भी भगवान अच्युत भाव नहीं है। तो अब आज का थोड़ा सा ये देखेंगे कि ऐसा क्यों कहा नारद जी ने, है? अगर जीवन कृष्ण से रहित है तो ना शोभते, लाइफ ब्यूटीफुल नहीं है। निष्काम कर्म करो तो भी नहीं है, खाली ज्ञान मार्ग में जाओ तो भी लाइफ ब्यूटीफुल नहीं है, शोभनीय नहीं है। और भोग कर्म का तो कहना ही क्या। देखिए भोग कर्म क्या होते है, फ्रूटिव एक्टिविटीज। ये फ्रूटिव एक्टिविटीज प्रभुपाद की टर्मिनोलॉजी है। ये क्या है? फ्रूटलेस फ्रूटिव एक्टिविटीज। देखिए फ्रूटलेस फ्रूटिव एक्टिविटीज मतलब फ्रूटलेस मतलब स्पिरिचुअल फ्रूट नहीं देती है ये, है ये फ्रूटिव एक्टिविटीज, सकाम कर्म है लेकिन कामना की पूर्ति नहीं करती है। मटेरियल कामना की तो पूर्ति की कोशिश होती है, लेकिन जो स्पिरिचुअल कामना है उसकी पूर्ति नहीं करती है, इसलिए ये फ्रूटलेस फ्रूटिव एक्टिविटीज है। तो अब ये चर्चा करते हैं एक एक करके कि ये इन्होंने ऐसा क्यों कहा। सबसे पहले निष्काम कर्म न शोभते। अरे भाई क्यों? निष्काम कर्म तो बहुत अच्छा होता है।
देखिए, ये ये जो श्लोक है, इसको सही भाव की दृष्टि से देखना होगा। निष्काम कर्म है अच्छा, ऐसा नहीं है कि नहीं है, लेकिन अत्यंत उत्तम जो शोभा है उससे नीचे है। ये जो भी लिखा है इसमें, इसका ये अर्थ नहीं हो गया कि निष्काम कर्म कर बोले जी निष्काम कर्म तो भगवत गीता में बता गया है, कर्मण्यवाधिकारस्ते मां फलेषु कदाचन, और आप बता रहे हैं कि महाराज निष्काम कर्म न शोभते। <laughs> तो ये क्या लिख दिया, इसको कहते हैं ट्रांसेंडेंटल कॉन्ट्रडिक्शन। निष्काम कर्म बहुत अच्छा है, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन सुंदरता की पराकाष्ठा नहीं है। नारद जी ये बताने जा रहे हैं। लेकिन क्यों ऐसा क्यों है कि निष्काम कर्म बहुत बढ़िया होता है, लेकिन फिर भी अगर उसमें अच्युत भाव नहीं है तो न शोभते। कोई भक्त गैस करना चाहेंगे क्या कि निष्काम कर्म भी ना शोभते? ओके, लेट्स कंटिन्यू। तो निष्काम कर्म में क्या है, व्यक्ति निष्काम कर्म करता है बिना किसी कामना के, ये उत्तम है ये भी, लेकिन कर्म तो निष्काम कर्म कर दिया, लेकिन फल उसका होगा। निष्काम कर्म का ये अर्थ नहीं है कि उसका फल ही नहीं होगा। निष्काम का अर्थ का ये है कि फल होगा लेकिन मुझे नहीं चाहिए अपनी तृप्ति के लिए। देखिए ये बहुत सूक्ष्म बात है यहाँ पे जो भागवतम ने से आई है। निष्काम कर्म वह कर्म है जिसके लिए मैं करके उसके रिटर्न में कुछ नहीं चाहता, लेकिन रिटर्न में आएगा जरूर, लेकिन मेरे को अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए वह नहीं चाहिए। तो निष्काम कर्म न शोभते इसलिए है कि अगर वो जो फल आया कर्म करने के बाद, किया तो निष्काम ही था, लेकिन जो फल आया उसको अगर अपनी इंद्रिय तृप्ति में लगा दिया बाई चांस, इंटेंशन तो नहीं थी, लेकिन अगर बाई चांस इंद्रिय तृप्ति में लगा दिया और उस फल को अपनी इंद्रिय तृप्ति के लिए उपयोग कर लिया तो फंसे। <laughs> मतलब रिस्क है बहुत बड़ा। स्टार्ट तो यही किया था कि मुझे कुछ नहीं चाहिए। देखिए वो बरगद का पेड़ होता है ना, बरगद का पेड़, उसमें से सारी जड़ें खींच करके निकाल दो, पूरा निकाल दो, सब साफ हो गया, यानी सारी कामनाएं निकाल दी। अगले दिन सुबह आओ, एक छोटी सी डंडी निकली हुई होगी, ये चाहिए। <laughs> तो अब क्या करें कि निष्काम कर्म को, वैसे निष्काम कर्म बढ़िया कर्म है, नो डाउट अबाउट इट, लेकिन उसमें फंसने के चांसेस हैं, क्योंकि फल तो होगा और उस फल को क्या किया उस फल का, उस पर डिपेंड करता है कि फंसे या नहीं फंसे। अगर अपने भोग के काम में ले लिया तो फंस गए, तो अब क्या करें? अपने जीवन में अच्युत भाव को जोड़ें। यही बता रहे नारद जी, है? तो उसको ये क्यों कहा नारद जी ने? देखिए, ये नारद जी भी जो है पूरा <laughs> वो भी तो अवतार ही है ना, एक अवतार दूसरे अवतार को बता रहा हमारे लिए। <laughs> तो देखिए, भगवत गीता 3.9 में क्या आता है? यज्ञार्थो कर्मणन्यत्र लोकोयम कर्म बंधनः तदर्थम कर्म कौन्तेय मुक्त संग समाचर। यज्ञार्थो कर्मणो अन्यत्र, यज्ञार्थो भगवान कृष्ण के लिए काम करना भैया, अन्यत्र वरना क्या होगा? लोकोयम कर्म बंधन। किया निष्काम कर्म, लेकिन यदि उसका फल जो है वो भगवत प्राप्त, भगवत सेवा में नहीं लगाया, भगवान को अर्पण नहीं किया, तो लोकोयम कर्म बंधन, दोबारा फंस जाएगा। इसलिए निष्काम कर्म में न शोभते नैष्क्रम्यम। ये नारद जी ने क्या बिल्कुल यस, नारद जी ने उसका निचोड़ इसलिए बता दिया कि नैष्क्रम्यम अच्युत भाव वर्जितम। जैसे ही वर्जित अच्युत भाव के निष्काम कर्म किया, उसका फल आया, भगवान में नहीं लगाया, अपने भोग सामग्री में लगा दिया और फंस गए। तो इसलिए पता पड़ गया हमें कि निष्काम कर्म जो है वह जीवन की पराकाष्ठा सुंदरता नहीं है। अच्छा कर्म जरूर है, लेकिन नारद जी के स्टैंडर्ड के हिसाब से, भागवतम के स्टैंडर्ड के हिसाब से ना शोभते, सुंदर नहीं है। अब आगे चलते हैं। नारद जी ने क्या बोला था? नैष्क्रम्यम अच्युत भाववर्जितम न शोभते ज्ञानमलम निरंजनम। ज्ञान भी जो है शुष्क, सब जगह भगवान है, मैं आत्मा हूं, सब जगह भगवान है, ये बहुत अच्छी बात है, सकाम से तो बहुत ही ज्यादा अच्छी बात है, लेकिन न शोभते। क्यों भाई, ऐसा क्या प्रॉब्लम हो गई? ज्ञान तो बहुत अच्छी चीज है, निराकार ज्ञान की प्राप्ति हुई, कम से कम सांसारिक झगड़ों से तो छूट गया आदमी। तो न शोभते, इसको थोड़ा सा देखते हैं क्यों न शोभते। ये सुंदर, ये अत्यंत सुंदर क्यों नहीं है? सुंदर जरूर है। ये क्या क्या कर सकता है? वह खाली हमें मटेरियल इन्फेक्शन से छुटा सकता है, यानी कि जो इस भव के रोग हैं, यानी कि दैहिक दैविक भौतिक तापा, ये जो है ज्ञान मार्गीय इनसे छूट जाता है। क्यों? वो कहता है मेरा कुछ नहीं है, ये संसार भी मेरा नहीं है, मेरा शरीर भी नहीं है, और भगवान सब जगह है। इस विचार में स्थित होने से वह मटेरियल इन्फेक्शन से छूट जाता है। लेकिन उधर देखिए भगवत भक्ति से क्या होता है, है? दैहिक दैविक भौतिक तापा राम राज्य नहीं काहुई व्यापा। <laughs> राम राज्य आते ही सब गायब हो जाता है, बिना एफर्ट के, यहाँ एफर्ट लगाना पड़ता है। आगे चलते हैं, ये हमको निराकार ब्रह्म तक लेके जाता है। निराकार ब्रह्म भी कोई, मैं तो जबान से ही कह रहा हूं, कोई क्वालिफिकेशन नहीं है, लेकिन निराकार ब्रह्म तक पहुंचना भी कोई आसान बात नहीं है।
लेकिन सुंदरता, जीवन के सुंदरता की पराकाष्ठा नहीं है। क्यों? प्रभुपाद लिखते हैं जगह जगह पर पट में कि जो निराकार ब्रह्म के लिए है, वह भगवान की एफल्जेंस में पहुँच जाते हैं, लेकिन वहाँ से गिरने का खतरा होता है। है? देखिए, वो क्या है वो? क्षिप्रम भवति धर्मात्मा, शाश्वत शांतिम निगच्छति, कौन्तेय प्रतिजानी नमे भक्त्या प्रणश्यति। वहाँ पे भगवान ने क्या लिखा है? नमे भक्त्या प्रणश्यति, मेरे भक्त का नाश नहीं होता है, वो फॉल डाउन नहीं होता। वहाँ भगवान ने ये नहीं लिखा न मे ज्ञानी प्रणश्यति, न मे कर्मी प्रणश्यति, न मे योगी प्रणश्यति, ये नहीं लिखा भगवान ने। इसलिए यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क है, है ये बढ़िया चीज, लेकिन पराकाष्ठा नहीं है आनंद की, तो फॉल डाउन हो सकता है, इसलिए ना शोभते शुष्क ज्ञान जो है खाली। फिर क्या है, वो खाली मटेरियल मिजरी से छुटकारा दिला देता है, और हाईएस्ट लेवल ऑफ ब्लिस, जो उत्तम कोटि का जो आनंद है उसकी प्राप्ति, जो परम उत्तम आनंद है, आनंदाम्बुधि वर्धनम प्रतिपणम प्रतिपदम पूर्ण अमृत आस्वादनम सर्वात्म स्नपनम परम विजयते श्री कृष्ण संकीर्तनम। तो जो आनंद का जो सागर है उसको बढ़ाने वाला, वहाँ पे वो आनंद नहीं है परमानंद। आनंद जरूर है, क्यों? क्योंकि संसार के उससे छूट गया, लेकिन फिर भी जो पराकाष्ठा है जीवन के सुंदर की, सुंदरता की, उसके लिए ना शोभते। अब देखिए इसके आगे ये भी बताते हैं कि असली ज्ञान क्या है। ये तो ज्ञान हो गया, बस निराकार तक हुए और सब अफलजंस तक पहुँच गए, लेकिन भागवतम बताता है कि असली ज्ञान क्या चीज है। वो क्या है? एक दो ग्यारह, वदंती तत् तत्व विदः तत्वम यज्ञ ज्ञानम अद्वयम ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते। वदंती तत्तत्व विदः, यानी जो तत्व के जानने वाले हैं, यानी जो असली ज्ञानी है, विज्ञानी है, वो क्या कहते हैं? वदंती क्या कहते हैं? तत्वम यज्ञानम अद्वयम, कि ज्ञान असली क्या है? ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते, कि खाली ब्रह्म से ही नहीं है, भगवान ब्रह्म भी हैं, उसके आगे भगवान परमात्मा से कि उससे बैठे हुए हैं हृदय के अंदर परमात्मा के रूप में, और भगवान इति शब्द थे, ये फाइनल वर्ड भगवान कृष्ण इति शब्द थे। तो ये है रियल ज्ञान जो कि असली और पूरा शोभनीय ज्ञान है। अब आगे चलते हैं, तो हमने देख लिया निष्काम कर्म न शोभते, दूसरा देख लिया ज्ञान न शोभते। अब <laughs> सकाम कर्म का तो कहना ही क्या महाराज, <laughs> वो तो ना शोभते। क्यों? क्योंकि शुरू से ही उसमें कष्ट है करने से, और अंत में भी कष्ट है, और परमानेंट टूरिस्ट वीज़ा <laughs> मिल जाता है चौरासी लाख योनि में घूमने का। तो वो तो भाई शोभते कैसे हो सकता है? और इसका प्रूफ कि शोभनीय क्यों नहीं है? तो ये देखिए एक आता है, कुरंग मतंग पतंग भृंगा मीना हतः पंचा विरेव पंचा, एकः प्रमादिसा कथम न हन्यते, यसेवते पंचा भी एव पंचा। तो सकाम कर्म फ्रूटिव एक्टिविटी करने से क्या होता है? इस श्लोक में बड़ा बढ़िया बताया गया है। और मैं तो रोज एक्सपीरियंस करता हूँ कि किस तरह से रोज पिटाई होती है। कुरंगा, कुरंग यानी डियर, उसको फ्लूट बड़ी पसंद है। मतंगा, एलिफेंट, उसको टच बहुत पसंद है। पतंगा पतंगा यानी गर्मियों में हमने देखा है, यदि दिया जल रहा हो तो वो जो मौत होता है, पतंग होता है, उसको पता है कि ये अच्छा नहीं है, लेकिन इतना अट्रैक्शन है उसको साइट का, दृष्टि का, कि वो अग्नि में घुस के अपनी जान दे देता है। भृंगा जो बी होती है, हनी बी, उसको कमल की खुशबू इतनी बढ़िया आ रही होती है तो उसकी तरफ़ अट्रैक्टेड होती है। और मीना और फ़िश, उसको स्वाद का बहुत आकर्षण होता है। हतः पंचाभिरेव पंचा, ये पाँचों इंद्रिय सुख की वजह से अपने आप को नाश की तरफ़ ले जाते हैं। कैसे? कुरंग, जो बहेलिया होता है वो फ्लूट बजाता है, हिरण स्तब्धता से खड़ा हो जाता है और वो क्या उसको पकड़ लेता है। एलिफेंट मतंग, वो क्या करता है, जैसे ही उसको छूते हैं, उसको पकड़ने के लिए एक शी मादा हाथी हथनी को बाँध देते हैं और उसके आगे एक बहुत बड़ा गड्ढा खोद देते हैं। और जैसे ही वो दूर से देखता है कि वो हथनी है, उसकी तरफ़ आकर्षित होता है, उस टच की तरफ़, स्पर्शन की तरफ़, वैसे ही वो उस गड्ढे में गिरता है और हमेशा के लिए अपनी स्वतंत्रता को खो देता है। फिर पतंग आता है, पतंगा अपनी जान दे देता है अग्नि में घुस करके, क्योंकि उसको दृष्टि से, आग की दृष्टि, आग की रोशनी से इतना ज़्यादा आकर्षण है उसको। और भृंगा, वो हर जगह ढूंढ रहा होता है, लोटस में बैठ जाता है जाके उसका रस लेने के लिए। लेकिन रात्रि में जब कमल बंद होता है तब बाहर निकल सकता है, लेकिन नहीं निकलता। क्यों? उसको सुगंध का इतना आनंद आ रहा होता है और सुबेरे तक तो उसका कल्याण हो चुका होता है, प्राण उसके जा चुके होते हैं। और मीना, हम जानते ही हैं, मछली पकड़ने के लिए कांटे में लगाते हैं और उसको पकड़ करके मछली जो है वो फंस जाती है। तो श्लोक बता रहे हैं कि कुरंग मतंग पतंग भृंग मीन हतः पंचाभिरेव पंच, ये जो पाँचों हैं ये एक एक इंद्रिय की वजह से खाली पाँचों फंस जाते हैं या अपनी जीवन को उनको त्यागना पड़ता है। एक प्रमादी स कथम न हन्यते, ये सिर्फ़ एक इंद्रिय से ऐसा होता है। यसेवते पंचाभिरेव पंचा, जिसके पास पाँचों मौजूद हैं उसका हाल क्या होगा? <laughs> तो अपन सब में, मुझमें ये पाँचों मौजूद हैं। कान जो है सुनना चाहते हैं, स्पर्श करना चाहते हैं, हाथ पतंग अच्छा देखना चाहते हैं, आईज भृंग की तरह खुशबू खींच रही है, मीन जो है आपस में इंद्रियाँ एक दूसरे से लड़ रही हैं, पहले मैं, पहले मैं, पहले मैं, <laughs> मुझे पहले दो। और जबान जो है वो तो प्रभुपाद ने बताया, वो तीनों एक लाइन में है, महाराज बता रहे एक में, जबान, उदर और उपस्थ, तीनों, उसमें जबान कंट्रोल हुआ तो सब हुआ। तो इस तरीके से फ्रूटिव वर्क जो है वो भी न शोभते। अब चर्चा ये करेंगे, नारद जी ने ये तो बता दिया कि निष्काम कर्म, शुष्क ज्ञान, फ्रूटिव वर्क न शोभते। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि व्हाट इज शोभते, सुंदरता एक्चुअली में क्या है? और यही नहीं, अगर नारद जी बता रहे हैं क्या सुंदरता है तो वो क्यों है सुंदरता, कंक्लूजन तक जाएँगे कि ऐसा क्या है कि जो सुंदरता की पराकाष्ठा है लेके आता है हमारे जीवन में, और क्यों है वो सुंदरता। खाली इसलिए लिखा है भागवतम में इसलिए नहीं मान लेंगे, मानना चाहिए क्योंकि आचार्य ने कहा है, लेकिन फिर भी आजकल तर्क का जमाना है, तर्क की दृष्टि से भी, क्योंकि ये मेंटल कॉन्कॉक्शन नहीं है, तर्क की दृष्टि से भी प्रूव होता है कि अच्युत भाव जब तक नहीं होगा तब तक शोभते नहीं है। तो अब देखेंगे कि नारद जी क्या बता रहे हैं, अच्युत भाव किस तरह से जीवन में लाया जाए कि शोभते हो, और जब कृष्ण भावामृत में जब है तो वो क्यों है, दोनों चीजों का आज। तो सबसे पहले कि अगर निष्काम कर्म, ज्ञान, सकाम कर्म सारे न शोभते हैं तो शोभते क्या है, सुंदरता क्या है और क्यों है, अब इस पे चर्चा करेंगे। तो एक पांच बारह में तो उन्होंने बता दिया नारद जी ने, नैष्क्रम्यम अच्युत भाव वर्जितम, जो श्लोका हमने लिया। अब उससे अगले वाले श्लोक में आंसर दे रहे हैं कि क्या शोभते है। अगला श्लोक क्या है? अथो महाभाग भवान मोघ द्रक शुचि श्रवः सत्यरतो दृढ़व्रतः उरुक्रमसि अखिल बंध मुक्तये समाधिना अनुस्मर तद विचेष्टितम्। अथो महाभाग, अथो देयरफॉर महाभाग, आपका भाग्य जिनका बहुत उच्च है, भवान अमोघ द्रक परफेक्ट जो सीयर हैं आप, शुचि श्रवः, शुचि यानी स्पॉटलेस, बिल्कुल क्लीन है, श्रवः आप बहुत फेमस भी हैं, सत्यरतो सत्य में हमेशा स्थित रहते हैं, दृढ़व्रता नारद जी किनको बता रहे हैं ये सब चीज़ें? व्यास देव जी को। उरुक्रमसि अखिल बंध मुक्त ये तो जो उरुक्रमसी जो भगवान स्वयं है, लिबरेशन के लिए और आगे मुक्ति के लिए और भक्ति के लिए क्या करना चाहिए? समाधिना अनुस्मर तद विचेष्टितम। अनुस्मर। भगवान के नाम गुणगान का निरंतर स्मरण करना चाहिए तद विचेष्टितम। उनके पास टाइम्स श्रवण, मनन, ये अनुस्मर करना चाहिए। तो आंसर क्या दिया? क्या शोभते हैं? पहले उन्होंने बताया क्या शोभते नहीं है। अब बता रहे हैं शोभते क्या है? जीवन की सुंदरता क्या है? क्या है? समाधिना अनुस्मर तद विचेष्टितम। भगवान का स्मरण, उनके जो लीलाएँ हैं, उनका नाम गुणगान निरंतर करते रहना, ये है शोभते अनुस्मर। सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट वर्ड है, अनुस्मर तद विचेष्टितम। और इसमें बहुत ही एक सुंदर यह आता है कि प्रभुपाद का ट्रांसलेशन देखिए एक एक वर्ड के पीछे पूरी भागवतम का निचोड़ है मतलब। <laughs> किस तरीके से देखिए, वो क्या कह रहे हैं? हे व्यासदेव, तुम्हारी दृष्टि सभी तरह से पूर्ण है, तुम्हारी उत्तम ख्याति निकलुष है, तुम अपने व्रत में दृढ़ हो और सत्य में स्थित हो, अतएव तुम समस्त लोगों को भौतिक बंधन से मुक्ति दिलाने के लिए भगवान की लीलाओं के विषय में समाधि के द्वारा चिंतन कर सकते हो। इसमें जो वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन है, उसमें अनुस्मर में हिंदी में है, बारंबार सोच कर वर्णन करना। और इंग्लिश में है अनुस्मर में think repeatedly and then describe them अब हम थोड़ा सा इसको इसको क्वेश्चन को पार्क कर देंगे। अनुस्मर को अगर हम ट्रांसलेशन देखते हैं संस्कृत में तो मीनिंग है बार बार सोचना। लेकिन प्रभुपाद ने साथ में क्या लगाया? And describe them think repeatedly then describe them यानी वो क्या कह रहे हैं व्यासदेव जी को कि पहले आप खुद विचार करिए, फिर डिस्क्राइब भी करिए। अनुस्मर में उन्होंने लगाया बार बार आप इसका चिंतन करिए और वर्णन भी करिए। तो हम देखेंगे बाद में कि उन्होंने वर्णन करिए और डिस्क्राइब देम क्यों लगाया? जबकि अनुस्मर में कहीं पे भी आप देख लीजिए, अनुस्मर का खाली मीनिंग होता है बार बार चिंतन करना। पर उन्होंने प्रभुपाद ने लगा दिया डिस्क्राइब करना। बाद में इस क्वेश्चन पे वापस आते हैं, आगे आएगा ये ऐसा क्यों करा। ठीक है तो सबसे पहले अब सवाल ये उन्होंने बोल दिया एक पाँच तेरह में कि अनुस्मर जो है वह शोभते है। अब सवाल पैदा ये होता है कि अनुस्मर शोभते क्यों है?
नारद जी ने ऐसे ही तो नहीं बोला होगा कि भगवान का निरंतर चिंतन करने से आपका जो जीवन है वो अत्यधिक, अत्यंत सुंदरमय होगा। ऐसा अनुस्मर जो है वो शोभते क्यों है? तो देखिए अब इसको इसको चेक करते हैं कि क्यों शोभते कहा उन्होंने नारद जी ने। तो पहला, सबसे पहले हमको याद होगा कि दो एक पाँच में जब परीक्षित महाराज ने पूछा कि मरने वाले व्यक्ति को क्या करना चाहिए सुखदेव गोस्वामी, तब उन्होंने क्या आंसर किया? उन्होंने वही आंसर किया जो उन्होंने अपने गुरु व्यास देव जी से सुना था, सुखदेव गोस्वामी ने। दो एक पाँच में क्या आता है? तस्मात् भारत सर्वात्मा भगवान ईश्वरो हरि श्रोतव्य कीर्तितव्यश्च स्मर्तव्यश्च इच्छता अभयम। स्मर्तव्यश्च अनुस्मरण। तो क्या बताया पहले दो एक पाँच में? कि भगवान का स्मरण यदि किया जाए तो इस संसार के जन्म चक्र रूपी जंजाल से तुरंत ही इस भय से मुक्ति हो जाती है, इसलिए शोभते। इसलिए नारद जी ने बोला कि हम आपके जीवन में भगवान की लीलाओं का स्मरण करोगे तो शोभते हैं। क्यों? क्योंकि इस जन्म मृत्यु के चक्कर से छुटकारा हो जाएगा। आपन्न संस्मृति घोराम यत्नाम विवशो गृणन ततः सद्य विमुच्येत यत बिभेति स्वयं भयम। तो पहला हमने देख लिया कि क्यों है शोभते, क्योंकि जन्म मृत्यु के चक्कर से छुटकारा हो जाएगा भगवान का अनुस्मरण करते ही। इसलिए नारद जी ने उनको कहा कि भाई अशोभनीय में मत पढ़ो, शोभा जो अल्टीमेट सुंदरता है उस पे जाओ। अब आगे चलते हैं। आगे क्या है? अभी हमने देखा कि भगवत गीता 9.3 में, राइट, उन्होंने क्यों कहा कि नाम लेने से, स्मरण करने से शोभनीय है? क्यों? भगवत गीता 9.31 बताता है, क्षिप्रम भवति धर्मात्मा शाश्वत शांतिम निगच्छति कौन्तेय प्रतिजानि न मे भक्त्या प्रणश्यति। तो पहले तो फॉल डाउन नहीं होता, न मे भक्त्या प्रणश्यति, क्योंकि भगवान को स्मरण कर रहा है, कभी गिरेगा नहीं, इसलिए शोभते। और देखिए stage by stage Bhagavad Gita में बताया, और यही नारद जी ने सोच करके बताया कि भाई अनुस्मर करो, क्या? क्षिप्रम भवति धर्मात्मा, क्षिप्रम फटाफट धर्मात्मा बन जाता है भगवान का नाम लेते ही। इसके लिए एक उदाहरण के लिए एक आती है कि एक चोर था, तो सुबह रहे करीब साढ़े चार पांच बजे वो एक बगीचे में, फलों के बगीचे में घुसा चोरी करने के लिए। उसने कहा सुबह सुबह फल तोड़ता हूं, अंदर घुस गया साहब, फल तोड़ रहा था वो। जैसे ही फल तोड़ रहा था, बाई चांस माली जो था बगीचे का, उसको भनक लग गई, मालिक जो था वहाँ का, वो लाठी लेके मोटी भागा उसके पीछे, और ये आगे आगे वो पीछे पीछे, थोड़ा दूर था पर आवाज से सुन करके मालिक भाग रहा था। अब चोर ने कहा तो फंस गए भैया, क्या किया जाए, बड़ी कस के पिटाई होगी, फल वल तो कुछ मिलेंगे नहीं, फ्रूटलेस फ्रूटिव एक्टिविटीज।
तो इसने क्या देखा, एक जगह पे एक थोड़ा तालाब था, वहाँ पे कीचड़ थी, थोड़ी मिट्टी पड़ी हुई थी। तो उसने फटाफट मिट्टी को लिया, अपने ऊपर इधर उधर सब लगाया और वो बैठ गया। और उसने क्या करना शुरू किया, फल तो तोड़ रखे थे फल उसने चोरी के, वो रख दिए साइड में। और उसने क्या करना शुरू किया, हरे कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे हरे, हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे, भगवान का नाम लेने लगा और अनुस्मरण करने लगा। अब देखिए क्या होता है, क्षिप्रम भवति धर्मात्मा। जैसे ही वो मालिक आया, उसने कहा अरे भैया, अच्छा उसने मिट्टी उट्टी अपने ऊपर लगा ली थी, तिलक लगा लिया था मिट्टी से। उसने कहा अरे तो कोई बड़े धर्मात्मा आए हुए जो सुबह सुबह मंगला के टाइम पे यहाँ पे फल लेने आए थे और मैं इनको चोर समझ रहा हूँ, धिक्कार है मुझे। <laughs> उसने तो साहब चोर के दंडवत कर दिया। बोले महाराज गलती हो गई, आप प्लीज यहाँ बैठिए। सुबह जैसे ही भोर हुई वैसे ही उसने समाचार फैला दिया गाँव में कि बड़े महात्मा आए हुए हैं। तो उधर तो लाइन लग गई महात्मा के दर्शन के लिए और लोग बाग सामग्री लेके आने लग गए। एक के बाद एक उस चोर को दिए चले जा रहे हैं। तो चोर की आँखों में आँसू आ गए। उसने क्या सोचा, उसने कहा झूठे में मैंने भगवान का नाम लिया तो ये सब मिल रहा है, है? अगर सच्चे में लेता तो पता नहीं क्या मिलता। तो ये उदाहरण है किसका, क्षिप्रम भवति धर्मात्मा, तुरंत धर्मात्मा बन जाता है भगवान का नाम गुणगान स्मरण करते ही। शाश्वत शांतिम निगच्छति, शाश्वत यानी परमानेंट शांति को प्राप्त होता है। कौन्तेय प्रतिजानी ही न मे भक्त्या प्रणश्यति, और वो गिर नहीं सकता है। भाई अच्युत के साथ रहेगा तो च्युत कैसे होगा, ये बात है, है? अच्युत के साथ रह रहे हैं, उनका अगर आ, उनके संरक्षण में है तो च्युत होने का तो सवाल ही नहीं है। लेकिन भगवान का नाम अच्युत है, लेकिन अच्युत हो जाते हैं वो। <laughs> भाव की दृष्टि से देखिए, भागवतम में आता है जब मालिन ने आवाज लगाई फल ले लो फूल ले लो फल ले लो फूल ले लो, तो भागवतम में आता है कि उनके हाथ में जो वो लेके आ रहे थे ग्रेन्स उस मालिनी को देने के लिए, वो ग्रेन्स अच्युत हो गए। वर्ड आता है वहाँ अच्युत। कैन यू बिलीव इट? जो अच्युत है वो च्युत हो गए, उसके हाथ से वो ग्रेन्स च्युत हो गए। ग्रेन्स गिर रहे थे, ज्यादातर गिर चुके थे, दो चार दाने खाली बचे थे। ये वर्ड है उसमें कि जो दाने थे ग्रेन्स के वो च्युत हो गए, ऐसा आया उसमें। एनीवे कमिंग बैक हियर, तो इसलिए क्योंकि क्षिप्रम भवति धर्मात्मा और न मे भक्ता प्रणश्यति, इसलिए अनुस्मरण जो है वह शोभिते।
ये है अच्युत भाव होने से शोभित है। अब आगे चलते हैं, तीसरा लेते हैं। तो हमने दो देख लिए, एक तो भय से, संसार के जन्म मृत्यु के भय से मुक्ति, दूसरा हमने देख लिया फॉल डाउन नहीं होता, तीसरा तुरंत धर्मात्मा बन जाता है। अब अगला देखते हैं, अगला क्या है? पूर्ण तरह से अनुस्मर करने से कंप्लीटली आदमी सेटिस्फाई होता है। क्या होता है? तुष्ट मना, कंप्लीटली। सवै पुंसाम परो धर्मो यतो भक्तिर अधोक्षजे अहेतुकी अप्रतिहता ययात्मा सुप्रसीदति, सुप्रसीदति, कंप्लीटली सेटिस्फाई होता है। तो नारद जी ने अपना खुद का एक्सप्लेन किया किनको? व्यासदेव जी को, एक छह छब्बीस में। क्या नारद जी ने बताया कि जब मेरे को उन्होंने अपने पूर्व, अपने उन्होंने पूर्व जन्म की कथा बताई कि मैं दासी पुत्र था और उसके बाद में मैं जंगल में गया, वहां पे भगवान का मैंने वो किया, नाम जप किया, उसके बाद में भगवान ने एक बार दर्शन दिए, फिर वो अंतर ध्यान हो गए। उसके बाद नारद जी ने बताया क्या किया उन्होंने, नामानि अनन्तस्य हत त्रपः पठन गुह्यानि भद्राणि कृतानि च स्मरन्। कॉन्स्टेंटली रिमेंबर। गाम पर्यटम सुतुष्ट मना, पर्यटन उन्होंने टूरिज्म किया, क्या? तुष्ट मना, पूरी तरह से सेटिस्फाई होके, गत स्पृहा, सारी उनकी मटेरियल डिजायर चली गई। गाम पर्यटम सुतुष्ट मना गत स्पृहा कालम प्रतीक्षण विमदो विमत्सरः। तो क्या क्या हुआ? एक तो गत स्पृहा, पूरा वो मटेरियल डिजायर से फ्री हो गए। दूसरा विमदो, यानी अहंकार उनका समाप्त हो गया। विमत्सरः, अनएनवियस हो गए। और तुष्ट मना, बिल्कुल संतुष्ट अपने आप में हो गए। इसलिए शोभते अनुस्मर, इसलिए शोभते, क्योंकि वो क्या कर रहे थे? गुह्यानि भद्राणि कृतानि च स्मरण। तो इसलिए उन्होंने बताया, अपने एक्सपीरियंस से बताया, खाली ऐसे ही नहीं बता दिया कि मेरे को भी देखो सेटिस्फैक्शन पूरी हुई थी इसलिए शोभते हैं, तो तुम भी व्यासदेव जी स्मरण करो अपनी लाइफ को पूरी तरह से ब्यूटीफुल, सच्ची सुंदरता की प्राप्ति के लिए। तो इसलिए तुष्ट मना, ये चौथा रीजन हो गया। अब आगे चलते हैं, इसलिए शोभते। अब नारद जी जो भी हैं, यही चीज भगवत गीता में भी आती है। कृष्ण जी बता रहे हैं अर्जुन को, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध च, माम अनुस्मर युद्ध च मय्य अर्पित मनो बुद्धिर् मामे वैश्यसि असंशयः। तस्मात् सर्वेषु कालेषु, हर वक्त, हर एक काल में, हर एक टाइम, माम अनुस्मर युद्ध च, देखिए अनुस्मर भी करना है तुम्हें और युद्ध च भी करना है। अर्जुन ने कहा खाली ये नहीं कि भाई खाली बस स्मरण करते रहो, क्या ज़रूरत है लड़ाई करने की? युद्ध छोड़ो ना, मेरा नाम स्मरण करो। इसका अर्थ क्या है? ट्रांसलेशन में भी आता है कि मुझे याद करो और अपनी जो तुम्हारी ड्यूटी है, प्रिस्क्राइब ड्यूटी, उसको पूरा पूरा करो। जो भी वर्णाश्रम के हिसाब से तुम्हें कार्य मिला है उसको पूरा करो। इन दोनों को करो, अनुस्मर भी करो और प्रिस्क्राइब ड्यूटीज़ भी करो। तो फिर क्या होगा? मैया अर्पित मनो बुद्धिर, और मुझे अर्पण करो, उससे क्या होगा? मामे वेश्यसी असंशय, पक्का मेरे पास आएगा। तो अनुस्मर करने से और अपनी प्रिस्क्राइब ड्यूटी करने से भगवान कह रहे हैं, और मेरे को समर्पण करने से पक्का मेरे पास आएगा, इसलिए शोभते, इसलिए शोभते है अनुस्मर। अब आप देखिए वहाँ पे पुराना वो जो जो हमने पहले जो श्लोका लिया था, पहला श्लोका नैष्क्रम्यम अच्युत भाव वर्जितम, उन्होंने वहाँ पे क्या लिखा था? उन्होंने बोला था अच्युत भाव वर्जितम न शोभते ज्ञानमलम निरंजनम कुतः पुनः शाश्वत भद्रम ईश्वरे न चर्पितम यद्यपि अकारणम। इसके आंसर में उन्होंने तेरह में बोला था कि आपको अनुस्मर करना चाहिए और भगवान की गाथाओं का डिस्क्राइब करना चाहिए। ये क्वेश्चन हमने पार्क कर दिया था शुरू में। क्या करना चाहिए आपको? आपको अनुस्मर करना चाहिए। एक पांच तेरह में उन्होंने बताया और उन्होंने ये कहा कि आपको एक पांच तेरह, एक पांच तेरह, यस, एक पांच तेरह में क्या आया कि आप अनुस्मर करिए, और अनुस्मर करने के बाद में, हाँ क्या था, अनुस्मर का ट्रांसलेशन प्रभुपाद ने लिखा था, think repeatedly and then describe them. तो नारद जी ने व्यासदेव जी को बोला कि आप अनुस्मरण करिए और उनकी लीलाओं को का डिस्क्राइब करिए, नाम गुणगान करिए। तो क्यों आया? इसलिए कि अनुस्मर के साथ साथ प्रिस्क्राइब ड्यूटी भी करना जरूरी है। जैसे यहाँ पे बताया भगवान ने, क्या इस वाले में, तस्मात् सर्वेषु कालेषु माम अनुस्मर युद्ध चा, अर्जुन को बताया अनुस्मर कर और युद्ध भी कर, ठीक है, दोनों करो। इसी तरह से नारद जी ने उनको बोला आप अनुस्मर भी करिए और आपकी प्रिस्क्राइब ड्यूटी क्या है, विपुली करू, भगवान के नाम गुणगान को आप बढ़ाइए, जगह उसका प्रसारण करिए जगह जगह पे। इसलिए प्रभुपाद ने अनुस्मर होने का जो खाली ट्रांसलेशन तो खाली है वहाँ पे है बार बार चिंतन करना, पर साथ में उन्होंने लिख दिया डिस्क्राइब भी करिए, क्योंकि उनकी जो प्रिस्क्राइब ड्यूटी है व्यासदेव जी की, वो डिस्क्राइब करना है भगवान की। अर्जुन की प्रिस्क्राइब ड्यूटी क्या है?
युद्ध चा, इसलिए अनुस्मर और युद्ध चा। तो इस तरीके से अनुस्मर करने से भगवान कह रहे हैं, मेरे पास पक्का आएगा, इसलिए शोभते। अगर भगवान का नाम नहीं है तो ये सब नहीं हो सकता तो ना शोभते, चाहे निष्काम कर्म हो, चाहे शुष्क ज्ञान हो, चाहे सकाम कर्म हो। अब आगे बढ़ते हैं। तो अब पाँच मिनट रह गए, हो जाएगा अपना भी भगवान की कृपा से। तो अब हम जरा फटाफट समरी ले लेते हैं कि अनुस्मर जो है वो क्यों शोभते। पहला, जो भौतिक मिजरीज है, दैहिक, दैविक, भौतिक, ये इन तीनों से छुटकारा तो बाई प्रोडक्ट है, हो जाएगा और जन्म मरण के मृत्यु से बच जाएगा टू वन फाइव। फिर शोभते क्यों है? हमारा जीवन सुंदर कैसे बन सकता है? अगर भगवान का नाम गुणगान किया तो सबसे ज़्यादा शोभित क्यों होगा? क्योंकि जन्म मृत्यु के चक्कर से बच जाएँगे। फिर नौ तीन में क्यों बताया? क्या बताया कि क्षिप्रम भवति धर्मात्मा, तुरंत धर्मात्मा तो खैर एक बहुत छोटी बात है, न मे भक्त्या प्रणश्यति, फॉल डाउन नहीं होगा। इसलिए जीवन का परम सुंदरता जो हम लाना चाहते हैं तो वो तभी है जब हम भगवान के नाम गुणगान का स्मरण करें। फिर तुष्ट मना, हर आदमी जो भी काम कर रहा है वो सिर्फ़ सेल्फ सेटिस्फेक्शन के लिए कर रहा है सबसे पहले। तो नारद जी ने बता दिया कि भाई जब मैंने अनुस्मर किया भगवान का तो मैं तुष्ट मना था। गतस्पृहा, एक छह छब्बीस में आ गया, नारद जी ने बोला मैं गतस्पृहा हो गया, मटेरियल डिजायर्स छूट गई मेरी। विमढ़, अहंकार समाप्त हो गया, प्राउड खत्म हो गया। हम्म? विमत्सरहा, और जो एनवी, जो जलन है दूसरों के प्रति, वो भी खत्म हो गई। और आखिरी मामे वैश्यसी असंशया, बिना डाउट के पक्की बात है मेरे पास आएगा। इसलिए अच्युत भाव शोभिते, अगर अच्युत भाव नहीं है तो न शोभते। अभी लेकिन एक क्वेश्चन अंतिम रह गया। <laughs> अंतिम क्वेश्चन ये है, उन्होंने बता दिया कि स्मरण करने से शोभिते है, सुंदरता की पराकाष्ठा है, आप अपने जीवन को बना सकते हैं। लेकिन भगवत गीता 8.6 बता रही है, यम यम वापि स्मरण भावम तजते अंते कलेवरम तम तम एव इति कौन्तेय सदा तद्भाव भाविता। यम यम वापि स्मरण भावम, जो जो स्मरण करते हुए शरीर को छोड़ता है, तजते अंते कलेवरम, तजते यानी छोड़ता है, अंते यानी अंत में, कलेवरम यानी बॉडी, उसको क्या होता है, तम तम एव इति कौन्तेय, उसी तरीके से जिस भाव में वो होता है, सदा तद भाव भाविता, उसी हिसाब से उसको अगला जन्म मिलता है। अब सवाल ये पैदा होता है कि नारद जी ने तो बता दिया कि अनुस्मरण करना चाहिए और ड्यूटी करनी चाहिए, लेकिन अगर अंत काल में भगवान का नाम याद नहीं आया तो? <laughs> तब क्या करेंगे? तो उसका आंसर क्या है कि भाई वो तो ठीक है, लिया हमने नाम, लेकिन अंतकाल में ऐसी हालत हो सकती है कि पता है कुछ भी हो सकता है, नहीं आया तो तो उसका आंसर जो है, इसलिए अनुस्मर शोभते पूरी ज़िंदगी भर। क्यों? क्योंकि ये वराह पुराण में श्लोका है, यदि वतदि दोषेन मदभक्तो माम न च स्मरेत। यदि वतदि यदि वातादि दोषेन, मरने के समय हो सकता है कि शरीर में वात, पित्त, कफ और ये सारे दोष इतने प्रकट हो जाएँ। भगवान बोल रहे हैं ये, यदि वातादि दोषेन मद भक्तो माम न च स्मरेत। मेरा जो भक्त है, जो स्मरण करता आया है ज़िंदगी भर, वो जो भक्त है, हो सकता है वो अंत में वात, कफ, पित्त की वजह से मेरा स्मरण न कर सके। यदि इफ़ वातादि दोषेन, अगर वात वगैरह की वजह से मद भक्तो माम न च स्मरेत, हो सकता है वह स्मरण ना कर सके मेरा। तब भगवान क्या दे कह रहे हैं, देखिए क्या, इसलिए शोभते। अहम स्मरामि मद भक्त। अहम, मैं, भगवान कह रहे हैं, स्मरामि, मैं स्मरण करता हूँ मद भक्त। अपने भक्त का स्मरण फिर मैं करता हूँ। वो तो हर वक्त कर ही रहे हैं, लेकिन भगवान कह रहे हैं अगर अंत में नहीं कर पा रहा है वो स्मरण, उसकी कंडीशन ऐसी हो गई है, पित्त कफ वात हो गया है, तो हम स्मरामि मद भक्त, मैं अपने भक्त का स्मरण करता हूँ। नयमी परम गतिम, घर वापस लाने के लिए, अपने साथ उसका आनंद करने के लिए, बैक टू गॉड हेड के लिए मैं स्मरण करता हूँ उसका। तो इसलिए इसका ट्रांसलेशन है, अगर मेरा भक्त मृत्यु के समय मुझे याद करने में असमर्थ है, उस समय मैं अपने भक्त को याद करूँगा और मैं उसे अपने सर्वोच्च निवास स्थान पर वापस लेकर के जाऊँगा। अपने घर, back to God head, Varaha Purana में ऐसा लिखा है। तो इस तरीके से भगवान का नाम गुणगान स्मरण करने से, अनुस्मरण करने से जीवन की सच्ची सुंदरता प्राप्त की जा सकती है, जो कि और किसी चीज से नहीं की जा सकती है। और ये हमने साइंटिफिकली बहुत ही लॉजिकल तरीके से भागवतम में देखा। ग्रंथराज श्रीमद् भागवतम की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। कोई त्रुटि हो तो क्षमा करिएगा, अगर कुछ ठीक है तो वो गुरु महाराज और श्री नील माधव की कृपा से है, और आप सब भक्तों का आने के लिए और एसोसिएशन देने के लिए कोटि कोटि नमस्कार। हरे कृष्णा, वैष्णव सेवा प्रभु जी दंडवत।
हरे कृष्णा प्रभु जी।
हरे कृष्णा प्रभु, दंडवत प्रभु।
दंडवत प्रणाम। प्रश्नात्मक किसका कोई प्रश्न है?
नहीं प्रभु जी आरती का समय हो गया आरती।
ओके ओके अच्छा प्रभु जी खाली इतनी की रिक्वेस्ट है कि आप नेक्स्ट टाइम प्रवचन देंगे तो आप जो भी श्लोक डाल रहे हैं उसका हो सके उधर आप दे ही रहे लेकिन कुछ कुछ श्लोक का आप नंबर देना भूल रहे हैं।
जी।
तो क्या वो रेफरेंस के लिए अच्छा रहेगा क्योंकि कुछ लोग नोटबुक लेके बैठ जाते हैं।
जी।
जैसा भी वराह पुराण का आपने बताया लास्ट में।
जी जी जी।
हाँ तो आप क्या करना अभी तो लेट हुआ है आपको लेकिन आप व्हाट्सएप मैसेज कर देना।
जी।
नेक्स्ट टाइम बैठेंगे तो आप वो रेफरेंस भी देता रहना तो आप हम सबको अच्छा लगेगा।
जी।
ठीक है प्रभु जी?
ज़रूर प्रभु जी thank you so much प्रभु। ज़रूर ज़रूर ज़रूर।
हरे कृष्णा प्रभु जी हरी बोल। हम क्या।
दंडवत प्रणाम आप सबके चरणों में। हरे कृष्णा, दंडवत।